ग्रामिन अंचलों में थम नहीं रही अगोशित पिजली कटोती अगोशित पिजली कटोती से आम ग्रामिनों को परेशानी उठानी पड़ रही है वहें तिन में 2-4 घंटे रातरी में भी 2-4 घंटे तक पिजली गुल रहती है सबसे पुरा हाल ग्रामिन फिडर का है जहां पिजली गायब रहने से कई कामकाज ढप पड़े है तो वहें प्रामिनों के अनुसार बिजली सप्लाई बिना कोई सूचना के ही कटोती की जा रही है जिसका पिजली सप्लाई न मिलने से कई व्यापारी वा कई पिजली उप्भोगता परेशान है तो वहें क्रामिन फिडर कोचे वाही से लगभग पीज काओं को विधूत सप्लाई की जाती है वहें हर समस्या बिना कोई सूचना के कई घंटो बिजली कुल रहती है जहां तिन में 2-4 घंटे, रातरी में 2-4 घंटे की अगोशित कटोती से कई तुकान दारों वा बिजली उप्भोगताओं को दिक्कत महसूस होती रहती है जहां ग्रामिल्णों की माने तो बिजली विभाग, रोष्टर के अनुसार बिजली सप्लाई नहीं कर रहा है एक तरप गर्मी तो दूसरी तरप बिजली से संबंदित कई कामकाज लोगों का बिजली कटोती से जिना दुस्वार कर दिया गया है ऐसे में बिजली का ना होना मुसीबत पड़ा देता है यही नहीं कभी कभी सुभा के समय बिजली कुल रहने से पाने की विकक समस्या खड़ी हो रही है जहां ग्रामिल्णोंने मांग की है कि बिजली की समस्या का समाधान कर ग्रामिल्णों को रहत पहुचाई जाए सुप्रीम पावर नियूज के लिए वारसुनी कोचे वाही से विनोध राणा की रिपूर